भाई लोग, इन दिनों nupur sharma के बयान से खाड़ी देशों में खलबली मची हुई है। qatar, कुवैत, ईरान जैसे देशों में इंडियन प्रोडक्ट्स का बहिष्कार चल रहा है, जिसकी वजह से बीजेपी को nupur sharma को निलंबित करना पड़ा, जो कई बीजेपी नेता, कार्यकर्ता और बीजेपी सपोर्टर्स के गले नहीं उतर रहा। लेकिन अब सवाल उठता है कि nupur sharma ने ऐसा क्या कहा जो खाड़ी देशों को हजम नहीं हुआ। तो भाई nupur sharma ने टीवी न्यूज चैनल की डिबेट के दौरान कहा था कि कुछ लोग हिंदू आस्था का लगातार मजाक उड़ा रहे हैं, अगर ऐसा है तो वह भी दूसरे धर्मों का मजाक उड़ा सकती हैं। इसके बाद उन्होंने वही कहा जो 10 साल पहले जाकिर नाइक खुद बोल चुका है। लेकिन अफसोस, nupur sharma के बयान पर Pakistan समेत खाड़ी देश तो आपत्ति जता सकते हैं, लेकिन जाकिर नाइक के खिलाफ कोई भी खाड़ी देश एक शब्द नहीं बोलता, जबकि जाकिर नाइक ने भी वही कहा जो nupur sharma ने कहा था।
ये भेदभाव क्यों?
भाई चलो, मैं मानता हूँ किसी के खुदा भगवान के बारे में बोलना गलत है, तो भाई ये कहाँ तक सही है जो पिछले कुछ हफ्तों से शिवजी और शिवलिंग के बारे में भद्दे पोस्ट किए जा रहे थे, इस पर कोई खाड़ी देश क्यों नहीं बोलता? एम एफ हुसैन हिंदू देवी देवताओं की अश्लील पेंटिंग बनाता है, इस पर कोई खाड़ी देश क्यों नहीं बोलता? पाकिस्तानी साजिदा अहमद हिंदू देवी देवताओं की तस्वीरें जलाती है, इस पर कोई खाड़ी देश क्यों नहीं बोलता? अगर nupur sharma गलत है तो ये दूसरे धर्मों का अपमान करने वाले लोग सही कैसे? क्यों कोई खाड़ी देश इनके खिलाफ आवाज नहीं उठाता? भाई अगर ये दूसरे धर्मों के देवी देवताओं का अपमान करें तो अभिव्यक्ति की आजादी, और अगर कोई दूसरा इनके बारे में बोल दे तो इन पर हमला। और भाई ये देखो, सबसे ज्यादा उछल कौन सा देश रहा है? qatar, जो साला खुद आतंकी फंडिंग की वजह से ग्रे लिस्ट में शामिल होने की कगार पर है। और भाई ये वही qatar है जिसने हिंदू देवी देवताओं का अपमान करने वाले एम एफ हुसैन को अपने देश की नागरिकता दी थी, और आज ये ज्ञान दे रहे हैं भारत को।
इसको बोलो बाबा छोड़ो ये चीज और जाओ तुम्हारा चाय बनाओ। बाबा इसका चाय अच्छा था, हम लोग अभी दो रुपया भी पकड़ेगा इसका चाय, एक रुपया नहीं दो रुपया।
पहली बात, जो मोदी जी के पीछे पड़े हैं, एक बात बताओ, मोदी जी ने कोई बयान क्या खुद दिया है जो मोदी जी के खिलाफ भौंक रहे हो? और भाई इन देशों की औकात देखो, जो देश सबसे ज्यादा इंडियन प्रोडक्ट्स का बहिष्कार कर रहे हैं उनकी जीडीपी, कुवैत की कुल जीडीपी 132 बिलियन डॉलर, qatar की कुल जीडीपी 206 बिलियन डॉलर, और जितनी इन दोनों की कुल जीडीपी है उतना तो अकेले भारतीय कंपनी टाटा ग्रुप का मार्केट कैपिटलाइजेशन है 300 बिलियन डॉलर। और बात करें इंडियन इकोनॉमी की तो वो है 3.5 ट्रिलियन डॉलर। अब भिखारी Pakistan कहेगा।
इतना सारा पैसा?
और भाई इन देशों के तेवर सिर्फ तब तक हैं जब तक इनके पास तेल है। जब 20-25 सालों में तेल नहीं होगा और इलेक्ट्रिक गाड़ियां होंगी तो साले सबके सब Pakistan की तरह भीख मांगते नजर आएंगे।
बाबा ये बात तो गलत नहीं है।
भाई भूलो मत, ये वही देश हैं जो 1971 इंडिया पाक युद्ध में Pakistan के साथ खड़े हो गए थे। केवल इजराइल था जो खुल के भारत के सपोर्ट में आया था और मदद भी की थी। लेकिन अब सवाल उठता है कि ये इतनी छीछालेदी फैलाई किसने जो nupur sharma का बयान अंतर्राष्ट्रीय विषय बन गया। तो भाई इसको लेकर लोगों का कहना है,
ऑल्ट न्यूज के को फाउंडर मोहम्मद जुबैर के अकाउंट को आप जाकर देखिएगा, हिंदुस्तान का जर्नलिज्म का मुखौटा पहनकर इस व्यक्ति ने हिंदुस्तान को, हिंदुस्तान की सरकार को पूरे विश्व भर में बदनाम कर दिया है।
और बाकी बची कुछ कसर पूरी की Pakistan ने। Pakistan ने भारत की इमेज खराब करने के लिए अलग अलग देशों से भारत के खिलाफ Twitter पर ट्रेंड चलवाए ताकि दुनिया में भारत की इमेज खराब की जा सके, क्योंकि इनके पास अब तक कोई हथियार था नहीं जो खाड़ी देशों को भारत के खिलाफ कर सके। इन्होंने अपना हथियार बनाया nupur sharma के बयान को, जिसकी वजह से यूएई, सऊदी अरब जैसे देश जो 370 के मुद्दे पर भारत के साथ खड़े थे वो भी भारत से नाराज नजर आए। हालांकि इनका नाराज होना जायज भी है, लेकिन सवाल ये उठता है कि चीन द्वारा वीगर मुस्लिमों पर हो रहे अत्याचार के खिलाफ कोई खाड़ी देश क्यों नहीं बोलता? Pakistan में चल रहे सिया सुन्नी के बवाल पर कोई खाड़ी देश क्यों नहीं बोलता? तालिबान द्वारा किए जा रहे अफगानियों पर अत्याचार के खिलाफ कोई खाड़ी देश क्यों नहीं बोलता?
ये ना समझा क्या मेरे को?
भाई इंडिया में कुछ घटित हो और Pakistan उसमें ना कूदे, ये तो असंभव है। शहबाज शरीफ से लेकर कटोरा खान ने तक भारत के खिलाफ भर भर के ट्वीट्स किए। Pakistan के प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री, यहाँ तक कि पाकिस्तानी आवाम ने तक भारत के खिलाफ इतना दुष्प्रचार किया जितना वो कर सकते थे। लेकिन इनकी दुनिया में औकात क्या है उससे पूरी दुनिया वाकिफ है। लेकिन फिर भी भारतीय विदेश मंत्रालय ने अपना बयान जारी करते हुए Pakistan को आईना दिखाया। भारतीय विदेश मंत्रालय ने अपना स्टेटमेंट जारी करते हुए कहा, अल्पसंख्यकों के अधिकारों का बार बार उल्लंघन करने वाले किसी अन्य देश के अल्पसंख्यकों के साथ हो रहे व्यवहार पर बयानबाजी कर रहे हैं। दुनिया Pakistan द्वारा हिंदुओं, सिखों, ईसाइयों और अहमदियों सहित अल्पसंख्यकों के लगातार उत्पीड़न की गवाह है। भारत सरकार सभी धर्मों का सम्मान करती है, जबकि Pakistan में कट्टरपंथियों को सराहा जाता है और उनके सम्मान में स्मारक बनाए जाते हैं। हम Pakistan से भारत में सांप्रदायिक सौहार्द को बिगाड़ने या प्रोपेगेंडा फैलाने के बजाय अल्पसंख्यक समुदायों की सुरक्षा और उनकी भलाई पर ध्यान देने का आह्वान करते हैं। भाई कुल मिलाकर इस बयान को शॉर्ट में कहें तो भारतीय सरकार का Pakistan से कहना था भग के। और भाई जिन लोगों को लगता है इन qatar कुवैत जैसे एक कोड़ी के देश के आगे भारत झुक गया, तो भाई आप गलत सोच रहे हो। बस थोड़ा सब्र करो, जब तक जमीन में तेल है तब तक इनकी वैल्यू है। जब तेल नहीं होगा और भविष्य में इलेक्ट्रिक गाड़ियां होंगी तो आप लोग ही इन्हें कमाने के लिए तेल चटाई देने का ऑफर दे रहे होगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।